कर्मचारी चयन बोर्ड आयोग ने पीटीआई ग्रेड थर्ड का परीक्षा परिणाम सितंबर में जारी कर दिया है, लेकिन अभी तक अभ्यर्थियों को नियुक्तियां नहीं दी गई हैं। छत्तीस सौ सत्ताईस पदों पर अभ्यर्थी अभी भी नौकरी का इंतजार कर रहे हैं। अभ्यर्थियों का कहना है कि ना तो अभी तक जिला आवंटन की प्रक्रिया शुरू की गई है और ना ही नियुक्ति दी जा रही है। और इसी के साथ हमारे सहयोगी रौनक व्यास बीकानेर से सीधे हमारे साथ जुड़ चुके हैं। रौनक, लंबे समय से ये लोग यहाँ पर नियुक्तियों की मांग कर रहे हैं, सरकार के खिलाफ लामबंद हो रहे हैं, लेकिन सरकार इनकी नहीं सुन रही है। और सबसे बड़ी बात कि आगे आने वाले कुछ ही हफ्तों में नगरीय निकाय चुनाव की घोषणा हो जाएगी, जिसके बाद आचार संहिता लग जाएगी और ऐसे में फिर यह मामला फिर अटक जाएगा। बातचीत कीजिए, क्या कुछ कहना है इनका?
जी बिल्कुल, देखिए जैस्मिन, अगर बात की जाए तमाम टीचर्स जो पीटीआई है वो इन दिनों शिक्षा निदेशालय के आगे धरना लगाए बैठे हैं और इनका विरोध जो है वो लगातार जारी है, सड़कों पर है और कहीं ना कहीं चाहते हैं कि दिवाली जो है उनकी अच्छे से बीते। लेकिन इस धरने के बीच बात करता हूं मैं, सर क्या मांगे आप लोग लगातार धरने पर हैं, फिर आचार संहिता लग जाएगी, निकाय चुनाव है, किस तरह से देख रहे हैं आप लोग प्रदर्शन कर रहे हैं?
सर, हमारी राजस्थान सरकार से यही मांग है कि पीटीआई भर्ती दो हज़ार अठारह के जो पीटीआई अभ्यर्थी हैं उनको जल्द से जल्द दीपावली के शुभ अवसर पर नियुक्ति प्रदान करें। लेकिन सीएम साहब ने अभी तक हमारे को कोई प्रशासन की तरफ से आश्वासन नहीं दिया है और सीएम साहब खुद दस पंद्रह दिन पहले मीडिया के सामने रूबरू हुए थे। उन्होंने कहा था कि पीटीआई अभ्यर्थियों को जल्द से जल्द दीपावली के शुभ अवसर पर ज्वाइनिंग दी, दी, दे दी जाएगी, लेकिन अभी तक हमारे को कुछ यूं नहीं लग रहा है कि हमारे को दीपावली के अवसर पर ज्वाइनिंग मिल जाएगी। सीएम साहब अपने बेटे को रोजगार दे सकते हैं तो क्या इन बेरोजगारों को नहीं दे सकते? तो सीएम साहब से गुजारिश करता हूं कि सर, हमारी विज्ञप्ति चार मई दो हज़ार अठारह को निकाली गई थी, उस, उसको आज डेढ़ साल होने को आ गया है, अभी तक हम बेरोजगार हैं। हमारा रिजल्ट निकलवाने निकलवाने के लिए हमारे को इतना परिश्रम करना पड़ा था, सरकार ने हमारे पे लाठी चार्ज किया, फिर भी हम सरकार को अच्छे वोट बैंक से जिताया है। तो हम ये।
अच्छा, आप आ, आप लोग प्रदर्शन कर रहे हैं, लेकिन बीकानेर से दो बड़े मंत्री आते हैं प्रदेश सरकार में, बीडी कल्ला, भंवर सिंह भाटी, कोई बातचीत हुई आप लोगों की?
नहीं सर, कोई हमारी सूद नहीं ले रहे हैं। हम पिछले काफ़ी दिनों से यहाँ सड़कों पे पड़े हैं, लेकिन अभी तक कोई भी सरकारी आदमी या किसी भी मंत्री ने हमारी सूद तक नहीं ली है और हम इसके लिए संघर्ष करते रह रहे हैं और हमें संघर्ष करता ही करना ही रहना पड़ेगा। और जब तक की बात हुई तो उन्होंने यही बोला कि आपको दीपावली से पहले पहले बोनस के रूप में ज्वाइनिंग दी जाएगी, लेकिन अभी तक हमारी कोई सूद तक नहीं ली जा रही है। किसी को कोई मतलब नहीं है, कोई पूछना पूछता तक नहीं है हमसे कोई ना।
अच्छा, आगे आप लोगों का क्या स्टैंड रहेगा? अब लगातार आप लोग धरने पर बैठे हैं निदेशालय के आगे, किस तरह से आगे आप रूपरेखा तैयार की आप लोगों ने आंदोलन की?
सर हमें यहाँ पे बैठे हुए मतलब एक साल से हम इंतजार करें ज्वाइनिंग का, लेकिन अभी तक ज्वाइनिंग नहीं मिली। हम सोलह तारीख से यहाँ पे बैठे हैं। अगर अभी सरकार ने अभी हमारी मांग नहीं मानी तो हम आगे मजबूरन भूख हड़ताल पे बैठना पड़ेगा और इसके लिए ये खुद सरकार की जिम्मेदारी होगी, क्योंकि इतना टाइम हो गया हमें ज्वाइनिंग नहीं दे रही है सरकार। हम सभी बेरोजगार बहुत तरीके से परेशान हो चुके हैं, हम मानसिक रूप से भी बहुत परेशान हो रहे हैं।
जी जी
सारे साथी यहाँ से दूर दूर से आए हुए हैं।
तो कहीं ना कहीं कहीं ना कहीं जैस्मिन देखिए, इनकी मांग जो है उनको लेकर ये लगातार यहाँ पर बैठे हैं और इनका कहना है कि अगर उनकी ज्वाइनिंग नहीं होती तो बड़ा आंदोलन, बड़ा प्रदर्शन करेंगे।
जी
जी।
बिल्कुल बिल्कुल रौनक, यहाँ पर डेढ़ साल से ये लोग यही मांग कर रहे हैं और अब आगे देखना होगा कि सरकार क्या कुछ।